हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागर दे आपका मायसरजी.com के इस चैनल पे और मैं हूँ आपका दोस्त सौरब शुकला तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं मायसरजी प्लाटफॉर्म पे वो तीन वीडियो कौन से हैं जो बहुत अंडर रेटेड रहे यानि वो वीडियो तो बहुत खास थे उसका कॉन्टेंट तो बहुत जबरदस्थ था लेकिन वो वीडियो उतने जादा लोगों ने देखे नहीं है मैं उन वीडियो की बात कर रहा हूँ जिनको आपको जरूर से देखना चाहिए जिसको की कम व्यूज मिले हैं लेकिन उसका जो content है वो आपके लिए बेहत काम का है तो आज हम बात कर रहे हैं top 3 underrated videos of my surgery in 2019 दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था MCA की तैयारी कब से करें section में भी पूछते हैं लेकिन ये वीडियो उनके बेहत काम का है शायद उन्होंने देखा ही नहीं in fact आज तक अगर हम देखें तो लगबग उसमें 10,000 views ही आये हैं लेकिन इतने सारे लोगों का ये doubt है फिर उन्होंने ये वीडियो क्यों नहीं देखा ये वीडियो बेहत काम का है ये वीडियो मैंने शूट किया था शरग गुपता सर के साथ जो mca की coaching पढ़ाते हैं और उनको काफी इसमें experience है तो उनके साथ हमने ये वीडियो शूट किया था हम लोगों ने आपस में बातचीत करी थी कि MCE के त्यारी एक्षाल में कब से करने चाहिए यूजली student वीडियो करते हैं कि वो अपने graduation को पहले complete करने के बारे में सोचते हैं फिर सोचते हैं कि अब हम MCE के त्यारी ड्रॉप लेकर करेंगे तो एक भारी mistake कर रहे होते हैं तो ये बात है कि MC के त्यारी कब से करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, इस पर एक अच्छा कासा discussion, लगबग लगबग 19 मिनिट का ये वीडियो था, लेकिन इस वीडियो में बहुत सारी काम के जानकारी है, यदि आप graduation कर रहे हैं और आपका graduation एक normal graduation है, apart from the BTEC, तो आप हो सकता ह MC करने के बारे में सोचें, और नहीं सोचा है, तो भी आप देखें, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद, आपको लगे कि MC करना आपके लिए बेहत ज़रूरी हो सकता है, तो इस वीडियो को ज़रूर चेक आउट करेगा, ये वीडियो काफी ज़ादा underrated रह मुझे लगता है, लेकिन ये वीडियो आपके बेहत काम का है, दोस्तों इसके लावा एक और बहुत शांदार वीडियो था, जो की motivational कह सकते हैं, आप career guidance नहीं था, कुछ technical मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, लेकिन motivational वीडियो था, और मुझे लगता है ये बहुत ज़ादा important है, और ये वीडियो का title था, कि विजेता बनना है, तो हारना सीखो, अगर आपने इस वीडियो को चेक नहीं किया, तो ये रहा उसका link, आप इसको ज़रूर से चेक कर लीजे, प्रिकर ये वीडियो बनाते हैं, मेरे दिमाग में कुछ real experiences थे, real experiences थे उन बच्चों को देखकर, जो लोग अकसर निराश हो जाते थे अपने failure के साथ, failure को accept ही नहीं कर पाते थे, तो यहाँ पर ये बात जाना जरूरी है कि इसके क्या impact हो सकते हैं, और एक अच्छी परवरिश के लिए भी बहुत जरूरी है कि आप इन चीजों को समझे, समझे और उन लोगों तक इस दुनियात हम बच्चों के पास रख रहे हैं, उसमें एक बहुत बड़ी कमी और खामी है, जिसके करने बच्चा बड़े होते होते कुछ जादा ही depressed हो जाता है, जादा ही pressure feel करने लगता है, तो ये बहुत जरूरी है कि एक व्यक्ति जब बड़ा हो दुनिया को देखे, तो वो सिर्फ जीतने के लिए नहीं, बलकि हारने के लिए भी तैयार होना चाहिए, क्योंकि अगर हम अपनी हार को बरदाश्ट नहीं कर सकते, तो हमें जीतने का भी कोई हक नहीं है, इसके बारे बहुत डीटेल में बहुत अच्छे से बात करी गई है इस वीडियो में, तो इ वीडियो नहीं है काफी छोटा वीडियो है लेकिन ये वीडियो आपके काम का है इस वीडियो को 99% like मिले यानि कि बहुत ही ना के बराबर कोई ऐसा है जिसने dislike करा है वो भी content की वैसे तो मैं guaranteed बोल रहा हूं कि उसने dislike नहीं करा होगा आप एक बार इस वीडियो को दरूर सभी के लिए दोस्तों अकसर स्टुएंट ना कई तरह के doubts पूछते हैं और खास तोर पे वो अपना career कैसे बना ले ऐसा career कैसे बना ले जिसमें उनकी जिंदगी बहुत अच्छी गुजरे ये सभी लोगों की चाहत होती है और इन सब स्टुएंट्स के लिए मैंने एक खास वीडियो बनाया था जिसको मैं आज के list में number one पे रखना चाहता हूँ और इस वीडियो का title है ये तीन गलतियां कभी मत करना दोस्तों वीडियो नहीं देखा हो तो इस link पे click करें इसको check करें because ये जो वीडियो है मैंने उन तीन गलतियों के बारे में यहाँ पर बताया जो सकता है कि आभी आप school से निकले हों just college में पहुंचे हों या college complete होने वाला whatever ये वीडियो आपके बेहत काम का है क्योंकि इस वीडियो में मैंने उन तीन गलतियों के बारे मैं आपको बताया है जो maximum students करते हैं और I am pretty sure कि आप जब इस वीडियो को देखेंगे तो आप बिलकु करियर बनेगा इस वीडियो को काफी पसंद किया गया है इसके करीब 40,000 व्यूज होएं लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो content है इसका वो सभी के लिए इतना ज़ादा जरूरी है कि सिर 40,000 लोगों ने क्यों देखा है भई इसका कारण है कि आपको इसे share भी करना पड़ेग आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे share करिए because ये वो messages है ये वो guidance है जो कि हर student की जरूरत है अगर आप उन तक पहुँचाएंगे तो ये उनके लिए भी अच्छा होगा हमाई society के लिए अच्छा होगा तो please इसको share करना मत भूलिएगा ये video बेहत काम का है students के लिए तो दोस्तों ये थे वो तीन वीडियो जो माय सरजी के platform पे most underrated videos थे जिनको और जादा popular होना चाहिए था तो please help those students who are in great need of these videos please share them as much as possible on your different different social media platforms like whatsapp or facebook so please share it और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो please इसको like करिये जितना हो सकता है इसको share करिये और अगर सब्सक्राइब करें आज के लिए इतना है दोस्तों थैंक यू गॉट बाए